राम राम दोस्तों, मैं Arun Kumar direct Vedic remedy सीधा ज्योतिषी समाधान चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज चर्चा हस्तरेखा विज्ञान की करेंगे। हस्तरेखा विज्ञान की आधारभूत बातें, Basics of palmistry. हाथों में कौन कौन से पर्वत होते हैं, हाथों में कौन कौन सी रेखाएं होती हैं, इनकी चर्चा करेंगे। दोस्तों, साइंस भी कहती है कि हमारे शरीर की सारी क्रियाएं ब्रेन यानी मस्तिष्क नियंत्रित करता है। मस्तिष्क में पैदा हुई ऊर्जा ही शरीर में क्रिया प्रतिक्रिया पैदा करती है। शरीर हाथों के द्वारा ही क्रिया प्रतिक्रिया करता है। हमारे हाथ भी दिमाग यानी मस्तिष्क के ऑर्डर्स, आदेश व निर्देशों का ही पालन करते हैं। मस्तिष्क ही जीवन को चलाने वाली शक्ति है। मस्तिष्क की ऊर्जा यानी शक्ति के दिशा निर्देश व आदेशों की पालना हमारे हाथ करते हैं। तो वैज्ञानिक रूप से, मतलब साइंटिफिकली भी, मस्तिष्क की ऊर्जा या जीवनी शक्ति ही हथेली में रेखाओं के रूप में प्रकट होती है। हर हथेली व्यक्ति के मस्तिष्क की स्थिति की सूचना देती है। मस्तिष्क के ही दिशा निर्देशों का पालन शरीर के सारे अंग करते हैं। यही सब एक्शंस, रिएक्शंस, क्रिया प्रतिक्रिया हथेली में दर्ज होती है। जिस प्रकार जन्म कुंडली से भूतकाल को समझते हुए वर्तमान व भविष्य के संकेत यानी घटनाओं का आकलन किया जाता है, उसी प्रकार व्यक्ति के भूतकाल, वर्तमान व भविष्य की जानकारी हाथ के रंग व बनावट, उंगलियों के आकार व बनावट, रेखाओं व पर्वतों के अध्ययन से प्राप्त की जा सकती है। जिस प्रकार कुंडली में नौ ग्रह होते हैं, उसी प्रकार हथेली में भी नौ ग्रह विद्यमान होते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हथेली के पर्वतों को समझेंगे कि किस तरह से नौ ग्रह हमारी हथेली में भी मौजूद होते हैं, जो कि जिनको पर्वत कहा जाता है। हथेली पर जो पर्वत होते हैं वो गद्दीनुमा स्थान यानी उभार की तरह या मांस की गद्दी के रूप में होते हैं। चार पर्वत उंगलियों की जड़ में होते हैं, उंगलियों की मूल में। दो पर्वत हाथ के दोनों तरफ होते हैं, एक पर्वत अंगूठे के मूल में होता है। हथेली के पर्वत उभरे हुए हों तो वो मजबूत माने जाते हैं, फैले हुए पर्वत सामान्य माने जाते हैं, दबे हुए पर्वत निर्बल माने जाते हैं। मजबूत पर्वत व्यक्ति में उस पर्वत से संबंधित गुणों को बढ़ाते हैं, यानी कि जिस पर्वत से संबंधित जो ग्रह है उसके गुण उस व्यक्ति में ज़्यादा पाए जाएंगे। निर्बल दबे हुए पर्वत उस ग्रह की अशुभता के सूचक होते हैं, यानी ये संकेत देते हैं कि उस ग्रह से संबंधित उपाय करने की ज़रूरत है। सबसे मजबूत उभरा हुआ पर्वत ही व्यक्ति का व्यक्तित्व, पर्सनैलिटी निश्चित करता है। उस पर्वत से संबंधित ग्रह के गुण व्यक्ति में ज़्यादा होते हैं। दो पर्वत एक जैसे उभार लिए हुए हों तो दोनों पर्वतों के जो ग्रह के गुण हैं वो व्यक्ति के व्यक्तित्व में होंगे। जिन व्यक्तियों में सारे पर्वत अच्छे उभार लिए हुए हों वो व्यक्ति अच्छे बैलेंस्ड नेचर, संतुलित स्वभाव, एक्सप्लोरिंग थॉट्स वाले, अच्छी तर्क शक्ति, अच्छी इच्छा शक्ति वाले होते हैं।
दोस्तों, पर्वतों का रियल मिड पॉइंट, वास्तविक मध्य बिंदु भी ध्यान से देखना चाहिए, जो कि उभार के बीच में होता है। उभार को मैग्नीफाइंग ग्लास या आवर्धक लेंस जिसे कहते हैं, उससे देखने पर उभार के मध्य बिंदु पर एक छोटी त्रिकोण दिखाई देती है। वो त्रिकोण ही रियल मिड पॉइंट होती है। रियल मिड पॉइंट उभार पर ना होकर किसी तरफ झुका हुआ भी हो सकता है, इसको जानना जरूरी होता है। यह मध्य बिंदु पर्वत के बिल्कुल बीच में सबसे शुभ माना जाता है। व्यक्ति के अंदर पर्वत से संबंधित ग्रह के गुणों की वृद्धि करता है। अगर यह मध्य बिंदु किसी दूसरे पर्वत पर झुका हुआ हो तो वो दूसरा पर्वत अधिक मजबूत होता है। दोस्तों, पहली उंगली फर्स्ट फिंगर तर्जनी जिसे कहते हैं, उसके नीचे बृहस्पति पर्वत होता है। तर्जनी उंगली को बृहस्पति की उंगली भी कहते हैं। चित्र में जहाँ पर मैंने गुरु लिखा हुआ है वो बृहस्पति पर्वत होता है। इस पर्वत से व्यक्ति के अंदर ज्ञान का स्तर, आध्यात्मिक ज्ञान, धार्मिकता, संतान पक्ष, वैवाहिक जीवन, महत्वाकांक्षा, व्यक्ति का अहंकार, पाचन तंत्र यानी स्वास्थ्य, ये सब पक्ष गुरु पर्वत से, बृहस्पति पर्वत से समझे जाते हैं। मध्यमा उंगली, मिडल फिंगर, सबसे बड़ी उंगली के नीचे के पर्वत को शनि पर्वत कहते हैं, जहाँ पर मैंने शनि लिखा है। मध्यमा उंगली को शनि की उंगली भी कहते हैं, इसीलिए यह पर्वत व्यक्ति के भाग्य, स्वभाव, रोजगार के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देता है। व्यक्ति का अनुशासन, विवेकशीलता, बुद्धिमानी भी यहाँ से देखी जाती है। अनामिका यानी रिंग फिंगर के नीचे के पर्वत को सूर्य पर्वत कहा जाता है। अनामिका को सूर्य उंगली भी कहते हैं। इस पर्वत से व्यक्ति के अंदर के उत्साह, इच्छा शक्ति, स्वास्थ्य, जीवन की सफलता, यशमान सम्मान, शिक्षा के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। सरकारी नौकरी यानी सरकारी कामकाज, आंखों की जानकारी भी सूर्य पर्वत देता है। कनिष्ठिका सबसे छोटी उंगली लिटिल फिंगर को बुध की उंगली कहा जाता है। इसके नीचे के पर्वत को जो इसके मूल में होता है उसको बुध पर्वत कहते हैं। इस पर्वत से व्यक्ति के व्यापारिक गुण, वाकपटुता, कम्युनिकेशन स्किल्स, याददाश्त, मेमोरी पावर, वाणी, इंटेलिजेंस की जानकारी मिलती है। हथेली में मंगल पर्वत दो होते हैं, एक उग्र यानी आक्रामक मंगल पर्वत जो कि अंगूठे व जीवन रेखा के बीच में होता है, एक रक्षात्मक मंगल जो चंद्र व बुध पर्वत के बीच होता है। मंगल पर्वत से व्यक्ति के साहस, पराक्रम, फाइटिंग एबिलिटी, जुझारूपन, इम्यूनिटी सिस्टम, रोग प्रतिरोधक क्षमता, जमीन जायदाद की स्थिति और कर्जे की स्थिति, ये सब जानकारी मिलती है। चंद्र पर्वत अंगूठे के नीचे हथेली के आधार पर चंद्र पर्वत होता है। आपके मन की स्थिति, कल्पना शक्ति, डर, धोखा, कोल्ड कफ यानी स्वास्थ्य और इसके अलावा चरित्र, इन सब की जानकारी चंद्र पर्वत देता है। शुक्र पर्वत अंगूठे के नीचे यानी अंगूठे के मूल पर शुक्र पर्वत होता है। जीवन के रिश्ते, आपकी रिश्ते बनाने की एबिलिटीज़, प्यार, वैवाहिक जीवन, सुंदरता, आपकी संगति यानी सराउंडिंग, जीवन का आनंद, वाहन सुख, इनकी जानकारी ये पर्वत देता है। हथेली के मध्य में जो थोड़ा गड्ढा सा होता है उसे राहु नक्षत्र माना जाता है। हथेली के नीचे मणिबंध रेखाओं के ऊपर जहाँ हथेली थोड़ी फोल्ड सी होती है, केतु पर्वत होता है। ये सब दोस्तों नौ पर्वत इसी तरह मौजूद होते हैं जिस तरह कुंडली में हमारे नौ ग्रह मौजूद होते हैं, और ये ज़िंदगी के सभी विषयों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं। इन नौ पर्वतों को आप अच्छे से समझ लीजिए। दोस्तों अब चर्चा हथेली की रेखाओं की करेंगे। जीवन रेखा जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, आयु रेखा भी जिसे कहते हैं, ये रेखा गुरु पर्वत यानी कि गुरु की उंगली व अंगूठे के बीच से निकलकर मंगल पर्वत व शुक्र पर्वत को घेरते हुए कलाई तक जाती है। यह रेखा स्वास्थ्य के बारे में, आयु, रोग, शारीरिक शक्ति, तरक्की, पतन, इसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देती है। दूसरी रेखा है हृदय रेखा। ये रेखा बृहस्पति की उंगली के नीचे से आरंभ होकर सभी पर्वतों के नीचे से गुजरते हुए हथेली के अंत तक जाती है। यह रेखा मनुष्य के हृदय की स्थिति, हृदय की कार्यशैली, प्रेम के रिश्ते, परोपकारिता, ब्लड सर्कुलेशन यानी स्वास्थ्य की जानकारी देती है। मस्तिष्क रेखा यानी हेडलाइन, शीर्ष रेखा भी जिसे कहते हैं, ये रेखा अंगूठे व गुरु की उंगली के लगभग बीच से हृदय रेखा के नीचे व जीवन रेखा के ऊपर से आरंभ होते हुए ये रेखा हथेली को लगभग दो भागों में बांटती है। यह रेखा व्यक्ति के विचार, मानसिक शक्ति, एकाग्रता, कंसंट्रेशन, बुद्धि, याददाश्त, मेंटल एबिलिटीज, चंचलता, अपने आप पर नियंत्रण, इन सब की जानकारी देती है। मस्तिष्क रेखा सभी रेखाओं की कंट्रोलर यानी कि नियंत्रक मानी जाती है। शनि रेखा जिसे भाग्य लाइन, भाग्य रेखा, लक लाइन भी कहते हैं, यह रेखा हाथ के मूल से या मणिबंध रेखाओं के ऊपर से निकलकर शनि पर्वत की तरफ जाती है। यह रेखा धन, भाग्य, सफलता, असफलता, रोजगार, जिंदगी के संघर्ष, इन सब के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देती है। सूर्य रेखा जिसको प्रतिभा रेखा या प्रसिद्धि की रेखा भी कहते हैं, यह रेखा सूर्य पर्वत के नीचे दिखाई देती है। ऐसा माना जाता है कि सूर्य रेखा चंद्र पर्वत से आरंभ होकर सूर्य पर्वत तक जाती है। यह रेखा यश, मान सम्मान, सरकारी नौकरी, धन, कलात्मकता, क्रिएटिविटी, आंखें, हड्डियाँ, संघर्षों से जूझने की अक्षमता, इन सब क्षेत्रों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देती है। विवाह रेखा, यह रेखा कनिष्ठिका यानी कि बुध की उंगली के नीचे बुध पर्वत के साइड में दिखाई देती है, हृदय रेखा के ऊपर होती है जनरली। विवाह का वक्त व वैवाहिक जीवन के बारे में ये रेखा जानकारी देती है। संतान की रेखाएं विवाह रेखा के ऊपर छोटी-छोटी रेखाओं के रूप में दिखाई देती हैं। विवाह रेखा को काटती हुई छोटी-छोटी रेखाएं होती हैं, इनको संतान की रेखाएं कहते हैं। इनका अध्ययन कितनी संतान होगी, मतलब संतान के बारे में जानकारी के लिए किया जाता है, लेकिन इनका अध्ययन गुरु पर्वत के साथ-साथ करना चाहिए। मणिबंध रेखाएं हथेली के मूल में होती हैं। हथेली व कलाई को अगर थोड़ा सा नीचे मोड़ें तो हथेली के मूल में कंगन जैसी दिखने वाली रेखाएं मणिबंध रेखाएं कहलाती हैं। ये रेखाएं एक या दो हो सकती हैं, तीन भी हो सकती हैं। धन के बारे में, आयु के बारे में, जीवनी शक्ति के बारे में ये रेखा महत्वपूर्ण सूचना देती है। स्वास्थ्य रेखा होती है दोस्तों, जो जीवन रेखा से अगर कोई रेखा निकलकर बुध पर्वत की तरफ जाए तो ये स्वास्थ्य रेखा कहलाती है। स्वास्थ्य के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देती है। स्वास्थ्य रेखा अगर दूषित हो तो स्वास्थ्य में बहुत समस्या होती है, इसलिए अगर स्वास्थ्य रेखा हो दिखाई दे तो वो अच्छी ही होनी चाहिए। मंगल रेखा होती है एक, जो अंगूठे व गुरु पर्वत के बीच स्थित मंगल पर्वत से निकलकर यह रेखा जीवन रेखा के साथ साथ अंदर की तरफ चलती है। जीवन रेखा की सहायक रेखा भी इसे कहा जाता है। जीवनी शक्ति को बढ़ाने वाली रेखा है मंगल रेखा। दोस्त दोस्तों, हमने पर्वतों व रेखाओं के बारे में जाना। एक एक करके सभी पर्वतों व रेखाओं की विस्तृत चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही। राम राम।